Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Today our topic is type 0 grammar. Previous lecture में हमने ऑलरेडी Chomsky hierarchy को पढ़ा है, साथ ही साथ डिफरेंट Grammar टाइप्स को भी देखा है और वो Grammar कौन से लैंग्वेज को जनरेट करते हैं और उन लैंग्वेज की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है और उस कॉम्प्लेक्सिटी के बेस पे अपने को किस टाइप की मशीन की रिक्वायरमेंट होती है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आज एक एक करके हम Grammar को देखते हैं। Type 0 grammar, type 0 grammar आपका डिफरेंट नाम से जाना जाता है, आ, जैसे कि रिकर्सिव इन्यूमरेबल Grammar के नाम से भी जानते हैं क्योंकि ये रिकर्सिव इन्यूमरेबल लैंग्वेज को जनरेट करता है, ठीक है, तो इसलिए आपका रिकर्सिव इन्यूमरेबल Grammar के नाम से भी इसको हम जानते हैं। साथ ही साथ इसको unrestricted grammar भी बोला जाता है। unrestricted grammar इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें किसी भी टाइप के रिस्ट्रिक्शंस नहीं होते हैं, ठीक है, तो इसलिए इसको रिस्ट्रिक्शन फ्री या unrestricted grammar भी बोलते हैं और साथ ही साथ इसको phase structure grammar के नाम से भी जाना जाता है। तो type 0 grammar के, के अलावा आपके तीन नाम और होते हैं, ठीक है, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अलग-अलग ऑथर या बुक के हिसाब से, इवन तक कि आपको डिफरेंट एग्जाम में क्वेश्चन में भी अलग-अलग नामों से type 0 grammar को दिया जा सकता है, तो ये नाम आपको याद रहने चाहिए। ओके, तो <clears throat> type 0 grammar जो है आपका, ये कौन सा लैंग्वेज जनरेट करता है बताया था मैं आप लोग को, रिकर्सिव इन्यूमरेबल लैंग्वेज को जनरेट करता है, ठीक है, जो किससे एक्सेप्ट होता है आपका ट्यूरिंग मशीन से एक्सेप्ट होता है, ये हम देख चुके हैं पिछले लेक्चर में। सो, एक Grammar को हम डिफरेंट कंपोनेंट से डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि आपका non terminal, terminal, production rule and starting symbol, ठीक है। तो किसी भी Grammar को पहचानने का जो आ, तरीका है या मेथड है, ठीक है, that's depend on the production rule. वो प्रोडक्शन रूल के ऊपर ही डिपेंड करता है किस टाइप का प्रोडक्शन रूल है, ठीक, क्या उसके तरीके हैं या किस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है, उसी के हिसाब से ही हम बता सकते हैं कि कोई भी प्रोडक्शन कौन से टाइप के Grammar में आ रहा है, ठीक है। अब जैसे कि आपका type 0 grammar की हम बात करते हैं तो type 0 grammar जो है <clears throat> रिस्ट्रिक्शन फ्री होता है, इसमें आपका किसी भी टाइप का रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है। जैसे आप लोग डी बी एम एस में नॉर्मलाइजेशन पढ़ते हैं तो आ, हम किसी भी टेबल को फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में है ये बिना चेक किए बोल सकते हैं, तो वैसा ही आपका आ, यहाँ पे भी विदाउट चेकिंग द प्रोडक्शन, जो भी प्रोडक्शन है Grammar के उसको बिना चेक किए हम डायरेक्टली क्या बोल सकते हैं कि वो type 0 grammar में आएगा। मीन्स आपका दुनिया का हर प्रोडक्शन type 0 grammar में होता है, ठीक है। जैसे मैं अभी DBMS की बात कर रहा था तो हर टेबल जो है आपका क्या फॉलो करता है, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म को फॉलो करता है, क्योंकि उसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शन हम <clears throat> नहीं लगाते हैं फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में। फिर उसके बाद आपका second normal form, third normal form, BCNF, ठीक है, आगे हम जैसे बढ़ते जाते हैं तो रिस्ट्रिक्शंस भी बढ़ता जाता है, ठीक है, और हमारा टेबल जो है उतना प्योरीफाई भी हो, होता जाता है, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पे भी आपके Grammar में जब हम आगे बढ़ते जाते हैं, ठीक है, type 1 grammar, type 2 grammar, type 3 grammar, तो उसमें रिस्ट्रिक्शंस बढ़ते जाते हैं, प्यूरिफिकेशंस बढ़ता जाता है, इसलिए हमको लैंग्वेज जो है ईजी मिलता है, ठीक है। जैसे ही अपने हम प्यूरिफाई करते जाएंगे तो अपने को अच्छी चीज़ मिलेगी, ठीक है। ये अपन रियल लाइफ से भी देख सकते हैं, जैसे कि आप ऑयल को जितना प्यूरिफाई करते जाओगे, ठीक है, उतना ही अपने को प्योर एक अच्छा ऑयल मिलेगा, ठीक है। आप कम प्यूरिफाई करोगे तो अपने को उसमें <clears throat> जो है उसमें कॉम्प्लेक्सिटी यानी मतलब कुछ ऑयल के अलावा अदर चीज़ें भी होंगी, ठीक है। तो उसी तरीके से जि, जितना हम इसको प्यूरिफाई करते जाएंगे, जितना रिस्ट्रिक्शंस लगाते जाएंगे, जितने फिल्टर्स लगाते जाएंगे, ठीक है, तो हमको उतना ही अच्छा और सिंपल लैंग्वेज मिलता है, ठीक है। तो हम जैसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आ, कोई भी प्रोडक्शन जो लिखा जाता है Grammar में वो अल्फ़ा टेंस टू बीटा के फॉर्म में लिखा जाता है। और यहाँ पे जैसे कि अल्फ़ा type 0 की हम बात करते हैं तो अल्फ़ा क्या बिलोंग करता है, alpha belongs to terminal union non terminal, ठीक है। ये आपका होल स्टार लगा हुआ है और ये नॉन टर्मिनल को एक right hand side sorry left hand side में फिक्स किया गया है और यहाँ पे भी ये स्टार लगा हुआ है। तो ये दोनों स्टार को आप चाहें तो नल कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन अपने को ये नॉन टर्मिनल एक यहाँ पे लेना ही पड़ेगा। क्लियर है, ठीक है। फिर राइट हैंड साइड की बात करते हैं तो beta belongs to terminal union non terminal, ठीक है, ये स्टार लगा हुआ है तो आप यहाँ पे चाहें तो एनी नंबर में टर्मिनल वैल्यूज़ ले सकते हैं और नॉन टर्मिनल वैल्यूज़ ले सकते हैं, ठीक है। अब ये टर्मिनल और नॉन टर्मिनल में ऑलरेडी आप लोग को पिछले लेक्चर में समझा चुका हूँ, ठीक है। तो अगर आपको क्लियर नहीं है तो पिछला लेक्चर देख लीजिए, आपको ये डाउट्स जो हैं क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो कंक्लूजन में ये मैं बोलना चाहूँगा कि type 0 grammar में किसी भी टाइप का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है और दुनिया का हर प्रोडक्शन जो है आपका type 0 grammar में आता है, ठीक है। जैसे कि नॉर्मलाइजेशन के टर्म में मैं आप लोग को समझाया कि आ, हर टेबल जो है आ, आपके फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में होता ही है। जब हम कोई टेबल क्रिएट करते हैं, उसमें टपल्स एंटर करते हैं, तो वो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में ऑटोमेटिक होता है, उसमें किसी भी टाइप के रिस्ट्रिक्शन या किसी भी टाइप के वर्क की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो किसी भी टाइप का हम जब प्रोडक्शन बनाते हैं Grammar के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वहाँ पे हम ये बोल सकते हैं कि ये जो प्रोडक्शन है वो type 0 grammar में है। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है type 0 grammar का। आगे हम टाइप 1 grammar को समझेंगे। Thank you.